Hello friends, welcome to Indian study. Indian study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए यूपी Gk का टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपी जेल वार्डर के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चंस भी पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। साथ ही साथ इस वीडियो की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में Telegram Channel का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने है, निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश के किस जनपद में आर्यभट्ट नक्षत्रशाला स्थित है? जल्दी बताओ। तो उत्तर प्रदेश के कौन से जिले में आर्यभट्ट नक्षत्रशाला स्थित है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा रामपुर। चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल में अक्टूबर 2014 में उत्तर प्रदेश में एक अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम के निर्माण का कार्य आरंभ किया गया। तो ये जो क्रिकेट स्टेडियम है ये कहाँ पर बनाया जा रहा है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक तो आपका कानपुर में है, ठीक है, और एक आपका कहाँ पर हो जाएगा? आगरा में, यानी कि इस क्वेश्चन का चौथा ऑप्शन करेक्ट। उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान की स्थापना किस वर्ष की गई? उत्तर प्रदेश संस्कृत संस्थान की स्थापना किस वर्ष की गई? तो ये की गई 1976 में। चौथा ऑप्शन करेक्ट। और दोस्तों ये जो वीडियो है ना, इनको बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, ऐसा नहीं है कि कहीं से भी क्वेश्चंस ला करके आपको करवा दिए। तो इसलिए दोस्तों मैं आप लोगों से इस वीडियो के बदले केवल 500 लाइक मांगता हूं कि अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक ही इतना मोटिवेशन देता है कि डेली बेसिस पे आपको मैं वीडियो प्रोवाइड करवा पा रहा हूँ। तो अगर आपको वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके मेरा उत्साह जरूर बढ़ाइएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाली जनजाति कौन सी है उत्तर प्रदेश की? गोंड जनजाति जो है ये उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति है, यानी कि दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। इंपॉर्टेंट है, थारू नहीं लगा देना। लेटेस्ट आंकड़ों के अनुसार देखेंगे तो गोंड है, लगभग पाँच लाख लोग जो है निवास करते हैं उत्तर प्रदेश में गोंड जनजाति के, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि उत्तर प्रदेश में सबसे पुराना विश्वविद्यालय कौन सा है? ये क्वेश्चन मैं आपसे कई बार पूछ चुका हूँ, जल्दी बताओ। उत्तर प्रदेश में सबसे सबसे पुराना विश्वविद्यालय, तो आपका सही आंसर हो जाएगा इलाहाबाद, इलाहाबाद विश्वविद्यालय, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य विश्वविद्यालय है, किस कौन राज्य विश्वविद्यालय है, ये हमसे पूछा है।
तो कौन सा हो जाएगा राजकीय विश्वविद्यालय? तो आपका सही आंसर हो जाएगा डॉक्टर राम मनोहर लोहिया राष्ट्रीय विधि विश्वविद्यालय लखनऊ। यानी कि इस क्वेश्चन का चौथा ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना हो रही है कहाँ पर? जल्दी बताओ। उत्तर प्रदेश में केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ पर हो रही है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा झांसी में। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट, कहाँ पर हो रही है? झांसी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का एकमात्र मुक्त विश्वविद्यालय कौन सा है? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ। उत्तर प्रदेश का एकमात्र मुक्त विश्वविद्यालय यानी कि ओपन यूनिवर्सिटी, तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा? तो आपका सही आंसर हो जाएगा इलाहाबाद में। और उस ओपन यूनिवर्सिटी का नाम क्या है? Rajarshi Tandon open university. Uttar Pradesh Rajarshi Tandon open university कहाँ पर है? ये इलाहाबाद में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में आलू का अनुसंधान केंद्र किस जिले में स्थित है? जल्दी बताओ। उत्तर प्रदेश की बात हो रही है, आलू अनुसंधान केंद्र, तो ये किस जिले में स्थित है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी मेरठ में, यानी कि दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या होगा दोस्तों, करेक्ट हो जाएगा। और मेरठ किस लिए प्रसिद्ध है? खेल के सामान के लिए भी प्रसिद्ध है, बताया था ना, तो ये भी आप याद कर लो क्योंकि इंपॉर्टेंट है। केंद्रीय औषधि एवं सुगंधित पौधों का अनुसंधान संस्थान स्थित है कहाँ पर? जल्दी बताओ। केंद्रीय औषधि एवं सुगंधित पौधों का अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका लखनऊ में स्थित है बच्चों। कहाँ पर? लखनऊ में। चौथा ऑप्शन करेक्ट। केंद्रीय गिलास एवं सिरेमिक, सिरेमिक अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? गिलास का मतलब कांच से है, जल्दी बताओ। केंद्रीय गिलास एवं सिरेमिक अनुसंधान संस्थान, तो ये खुर्जा में स्थित है। चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान परिषद स्थित है कहाँ पर? जल्दी बताओ। उत्तर प्रदेश कृषि अनुसंधान संस्थान या कृषि परिषद स्थित है कहाँ पर? जल्दी बताइए। तो आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी लखनऊ में। नेक्स्ट क्वेश्चन, बायोटेक्नोलॉजी पार्क स्थित है कहाँ पर? जल्दी बताओ। बायोटेक्नोलॉजी पार्क स्थित है कहाँ पर? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए लखनऊ में। पहला ही ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि doctor Ambedkar institute of technology for handicap स्थित है कहाँ पर? जल्दी बताइए। Doctor Ambedkar institute of technology for handicapped स्थित है कहाँ पर? तो ये आपका स्थित है कानपुर में। तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। उत्तर प्रदेश का गुरु पूर्णिमा पर्व समर्पित है किस ऋषि को? जल्दी बताओ।
तो किस ऋषि को समर्पित है गुरु पूर्णिमा? तो ऋषि व्यास को, यानी कि इस क्वेश्चन का पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। 2020 का सबसे खतरनाक क्वेश्चन, मिर्जापुर प्रसिद्ध है किस लिए? इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि दोस्तों आप सभी लोग जानते हैं कि मिर्जापुर सीरीज लॉन्च हुई है, कालीन के लिए तो है ही, लेकिन ये कजरी के लिए भी है, यानी कि इस क्वेश्चन का पहला ऑप्शन जो है वो आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। जनरथ नाम दिया गया, जनरथ नाम दिया गया, जल्दी बताओ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो जनरथ है ना, ये उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा प्रारंभ किए गए लागत एसी बस सेवा को, यानी कि चौथा ऑप्शन करेक्ट। जो उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा जो बस चलाई जाती हैं, तो जो एसी बस होती हैं उनको जनरथ नाम दिया गया, ठीक है, ध्यान रखना, वहां पर लिखा भी रहता। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि उत्तर प्रदेश के किस क्षेत्र में सोयाबीन की फसल मुख्यतः उगाई जाती है? देखो सबसे ज्यादा सोयाबीन आपको मध्य प्रदेश में देखने को मिलेगा, इसलिए मध्य प्रदेश को सोया प्रदेश भी कहते हैं। लेकिन उत्तर प्रदेश में कहाँ पर उगाई जाती? तो आपका सही आंसर हो जाएगा बुंदेलखंड क्षेत्र में, ठीक है ना, तो चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस दलहन फसल का क्षेत्रफल उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा है? जल्दी बताओ। दलहन फसल भी होने चाहिए और उस फसल का क्षेत्रफल उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा भी होना चाहिए, तो कौन सी है वे? चना, यानी कि इस क्वेश्चन का चौथा option correct. Next question, Uttar Pradesh में कृषि उत्पादन बढ़ाने में कौन सा कारक सबसे अधिक प्रभावी है? अगर आपको उत्तर प्रदेश में कृषि उत्पादन बढ़ाना है तो आप क्या करेंगे, जल्दी बताओ। तो उन्नत किस्म के बीजों का बढ़ता प्रयोग, यानी कि उन्नत जो अच्छे बीज होंगे उनको हम ज़्यादा प्रयोग करेंगे, यानी कि पहला ही ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। और लास्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक खनिज उत्तर प्रदेश में नहीं पाया जाता है? तो इस क्वेश्चंस का आंसर जो है वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ऑप्शंस देखोगे तो समझ में आ जाएगा कि कौन सा खनिज उत्तर प्रदेश में नहीं पाया जाता, ठीक है। तो इस क्वेश्चंस का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में तो सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूं। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।